कॉंट्रुवर्सीज और सलमान खान का रिष्टा ऐसा है जैसा किसी गिल्फरिंड और बॉइफरिंड का होता है जो हमेशा ही साथ साथ रहते हैं जी हाँ अब सबी को बता दूँ किस वक्स सोशल मेडिया पर फिर से एक बड़ी खबर सामने आई है सलमान खान के अगेंस्ट एक जर्नलिस्ट ने 2019 में केस पाइल किया था और उस केस की सनवाई जो है वो शुरू हो गई है और इस पर क्या बड़ी अपडेट आई है चलिए आपको ब 2019 में केस पाइल किया था अंधेरी में अंधेरी के कोट में सेशन कोट में इसको कही न कहीं एंटर किया गया था लेकिन उसके बाद से इस केस पर कोई सुनवाई नहीं हुई थी बड़ आपको बता दूँ कि सलमान खान के लीगल वोस जो है वो नेवर एंडिंग नजर आते इस बारे में रिपोर्ट करते हुए कहा था अंधेरी मेट्रोपोलिटीन मजिस्ट्रेट कोट है इसूद ए प्रोसस अगेंस्ट सिलमान खान और इस बोड़ी गार्ड मुहमद नवाज इकबाल शे यह दोनों ही लोग 5th of April 2022 को समन होंगे कोट के सामने और उसे के साथ साथ बोथ of them have been charged against section 504 that is intentional insult with intent to provoke breach of the peace जी हा और उसे के साथ 506 criminal intimidation धोका दड़ी से ही सही या गुस्से से ही सही लेकिन एक insult जो है वो उस journalist की हुई जुसके बारे में ये केस पूरा का पूरा रखा गया है और हिंदुस्तान ताइम्स के मताबिक आपको बता दूं that metropolitan magistrate आरार खान CRPC postponement of issue of the process और इसी के साथ साथ ये पूरा का पूरा मामला जो है इस बारे में बताते हुए detail में उन्होंने कहा है that police के पास as such को positive record नहीं है positive police report and other material needs to be there on the record and there are sufficient grounds to proceed against the accused person for the offenses under section 504-506 of the Indian Penal Court hence I am satisfied to issue process against that accused person जी हाँ यानि कि Salman के against जो है बहुत जल्द इस case में सुनवाई शुरू हो जाएगी अब इस बारे में Salman के fans और आप सभी को क्या है कहना बताएगा जरू हमें comment box में